So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे Asus की Genphone 8 सीरीज के बारे में जी यां दोस्तों आप सबको पता है Asus की तरफ से इनके प्रिमियम स्मार्टफोन आते हैं Genphone सीरीज में Recently इनका स्मार्टफोन ROG5 लॉंच हो चुका है लेकिन यहाँ पे Genphone 8 सीरीज भी काफी जल्दी ही आपको मार्केट में देखने को मिलेगी इस सीरीज के बारे में काफी सारी इन्फोर्मेशन हमारे पास आ चुकी है तो इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि Genphone 8 सीरीज में आपको क्या कुस देखने को मिलेगा तो स्वागत आप सबका हमारे चैनल पर जानकारी के लिए वीडियो में एंट तक चुड़े रहें और दोस्तो शैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आपको ऐसी टैक वीडियो मिलती रहें तो दोस्तो अगर बात करते हैं Genphone 8 सीरीज की तो ऐसी इन्फोर्मेशन है कि इस बार इसमें आपको तीन स्मार्टपोन देखने को मिलेंगे इसमें एक नॉर्मल Genphone 8 होगा, एक इसका प्रो वेरियंट होगा और एक मिनी स्मार्टपोन भी यहाँ पर आएगा जो कि थोड़े कॉम्पैक्ट साइज का होगा इनके बारे में काफी सारी डिटेल हमारे सामने आच चुकी है, तो चलिए बात करते हैं कि क्या कुछ नया आपको Genphone 8 सीरीज में मिलेगा इसमें सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इनके प्रोसेसर के बारे में आप ये कन्फार मान सकते हैं कि तीनो ही स्मार्टफोन में यहाँ पे आपको Snapdragon 888 चिपसेट दिया जाएगा जी हाँ दोस्तों यहाँ पे Flexi Performance आपको तीनो स्मार्टफोन में मिलेगी और Snapdragon 888 चिपसेट के साथ में ही ये आने वाले हैं इसके अलावा यहाँ पे आपको 5G connectivity भी तीनो स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे 6GB से लेके 12GB तक के RAM variant इन स्मार्टफोन में आएंगे तो अगर performance की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको कोई compromise नहीं करना पड़ेगा तीनो ही स्मार्टफोन में Snapdragon 888 चिपसेट दिया गया है Next यहाँ पे बात करते हैं इनकी display के बारे में तो जो इनका compact स्मार्टफोन होगा Zenfone 8 series में वहाँ पे आपको 5.9 इंच की एक OLED डिस्पले देखने को मिलेगी यह काफी अच्छी बात है दोस्तों कि आपको एक छोटा option देखने को मिलेगा अगर आपको बड़े size के display पसंद नहीं है यह 5.9 इंच की एक OLED डिस्पले है, Full HD Plus resolution यहाँ पे दिया जाएगा और इसके लावा 120 Hz के refresh rate के साथ में यह आने वाली है तो यहाँ पे काफी कमाल का काम ASUS करने वाला है इन स्मार्टफोन की display के साथ में इसके लावा जो बाकी के smartphone है वहाँ पे आपको 6.7 इंच के आसपास की display मिलेगी और वहाँ पे भी आपको 120 Hz का display देखने को मिल जाएगा तो बाकी companies की तरह यहाँ पे ASUS ने भी अच्छा काम किया है और 120 Hz वाली OLED डिस्पले आपको दी गई है इसके बाद यहाँ पे बात करेंगे इनके cameras के बारे में तो इन smartphones में आपको जो primary sensor देखने को मिलने वाला है वो sony imax 686 sensor होगा जो कि 64 megapixel का होने वाला है इसके लावाँ यहाँ पे आपको 12 megapixel का ultra wide angle lens दिया जाएगा जो कि sony का ही sensor लगा होगा और third sensor की बात करें तो 8 megapixel का camera इसमें आपको मिलेगा जो front camera होने वाला है दोस्तो 24 megapixel का आपको देखने को मिलने वाला है अगर कुछ additional information की बात करते हैं तो एक model यहाँ पे आपको flip design के साथ में भी दिया जाएगा जी हाँ दोस्तो 2 smartphones में यहाँ पे आपको front camera मिलने वाला है जबकि एक smartphone ऐसा है जिसमें कोई front camera नहीं होगा तो इसका मतलब यह है कि flip design के साथ में यहाँ पे आपको एक smartphone मिलेगा जैसे आपको Zenphone के previous smartphones में भी मिला था तो आप back camera को ही flip design से front camera की तरह यूज़ कर पाएंगे जो कि काफी सारे customers को काफी ज़्यादा पसंद आता है इसके लावा दोस्तों यहाँ पे battery बगएरा में भी आपको improvement देखने को मिलेगे अभी तक battery related को information नहीं आई है लेकिन expectation यही है कि 65 वोट की past charging का support आपको इन smartphones में दिया जाएगा इसके लावा in display fingerprint scanner का support आपको यहाँ पे मिलेगा Bluetooth 5.2 का support भी आपको इस series में देखने को मिल जाएगा तो Zenphone 8 series का weight काफी सारे customers को है और अब आपको ज़्यादा weight नहीं करना पड़ेगा क्योंकि आने वाले 2 या 3 महीने में आपको यह smartphone market में देखने को मिलेंगे हालांकि Zenphone 7 series इंडिया में launch नहीं हुई थी Zenphone 6 series के smartphone इंडिया में आए थे तो यह देखना बाकी होगा दोस्तों कि कौन-कौन सी countries में Asus इन smartphones को launch करता है इंडिया में इनको definitely लेके आना चाहिए क्योंकि एक अच्छे price पे अच्छे package आपको देखने को मिल जाते हैं तो यही है दोस्तों पूरी information जो कि अभी तक Zenphone series के बारे में आई है इसके अलावा जब भी कोई additional information आएगी आपको वीडियो मिल जाएगी तो इसके लिए आप चैनल को subscribe कर सकते हैं वीडियो ची लगी तो like कर दीजिए अगर आपका कोई question आप पूछ सकते हैं मैं मिलता आपको next वीडियो में तब तक के लिए goodbye, have a nice day